Namaskar Dosto, मेरा नाम है नीरज, स्वागत है आज की इस वीडियो में। आज की इस वीडियो में बात करेंगे ऑटोमोबाइल सेक्टर की दो न्यूज़ है, दो बड़ी न्यूज़ है ऐसा कह सकते हैं। पहली न्यूज़ को हम लेते हैं टाटा की तरफ से। टाटा मोटर्स जो है उसने अपनी मोस्ट अवेटेड कॉम्पैक्ट एसयूवी से भी एक लेवल नीचे उसको बोल सकते हैं, एक रगेड रफ टाइप एक कार अपनी शोकेस की थी ऑटो एक्सपो में, लास्ट ऑटो एक्सपो में। उसका नाम था H B X. H B X को कल एक नाम मिल गया है, उसका नामकरण हो गया है। टाटा ने उसको नाम दिया है Tata Punch. गाड़ी बहुत ज़बरदस्त है दोस्तों, कार बहुत ज़बरदस्त है, बिकॉज सामने से जो लुक उसका दिखाया है कंपनी ने, बिल्कुल हैरियर का कॉपी है, बिल्कुल एकदम बिल्कुल हैरियर की कॉपी है। फ्रंट बिल्कुल मिनी हैरियर लग रही है, साथ के साथ इसमें क्लाइडिंग्स है, ग्लाइडर दिख रहा है, टच स्क्रीन होगा और बहुत ही रगेड दिख रही है। और मेरे हिसाब से गाड़ी का जो मेन कंपटीशन रहने वाला है वो रहने वाला है फोर्ड की फ्री स्टाइल के बारे में आपने सब सुना ही होगा, आप सब जानते होंगे बहुत अच्छे से। वो भी बहुत अच्छी गाड़ी है, उसके दोनों इंजन बहुत अच्छे हैं। डीजल इंजन के लिए तो फोर्ड जाना ही जाता है मार्केट में। साथ ही साथ उसका जो पेट्रोल का जो ड्रैगन सीरीज़ का इंजन है वो भी काफ़ी अच्छा है। मेन कंपटीशन उसी का रहने वाला है। और देखते हैं <clears throat> जो एक्सपेक्टेड लॉन्च है कार का वो may be next next month जो अपना फेस्टिव सीजन आने वाला है, सितंबर आ जाएगा, फिर अक्टूबर में आई थिंक अक्टूबर के स्टार्ट में या सितंबर के लास्ट में वो लॉन्च हो जाएगी। एक्सपेक्टेड प्राइस जो हम एक आइडिया लगा सकते हैं वो मेरे ख्याल से छः से नौ लाख के बीच में रहेगा, बिकॉज इस सेगमेंट में ऑलरेडी कंपनी के पास दो गाड़ियां हैं। पहली टियागो है, सेकंड है टियागो एनआरजी। एंड इवन जो सबसे लोअर ट्रिम है और लोअर से जो अपर ट्रिम है ऑल्ट्रोज का, वो भी इसी प्राइस रेंज में आ जाता है। सो हम लोग कयास यही लगा सकते हैं बस कि छः से नौ लाख के बीच में होगी, लेकिन गाड़ी बहुत औसम है। हम लोगों को कार का वेट करना चाहिए और जैसे ही आएगा हम लोग डेफिनेटली एक रिव्यू प्लान करेंगे। दूसरी जो बड़ी न्यूज़ है, दूसरी बड़ी न्यूज़ आ रही है मारुति की साइड से, और वो न्यूज़ ये है दोस्तों कि CCI, competition commission of India जो है अपना, जो प्रतिस्पर्धा जो रहती है, कंपटीशन जो होता है कंपनियों के बीच में, उसका एक रूल है हमारे इंडिया में, जो दो हज़ार, दो हज़ार दो का वो एक्ट है, 2009 में सरकार ने उसको लागू किया था, भारत सरकार ने। उसके अगेंस्ट में मारुति के ऊपर 200 करोड़ रुपए का जुर्माना लगा है, 200 करोड़ 2 अरब। और वो इसीलिए लगा है क्योंकि मारुति ने अपने डीलरों को बोला था डिस्काउंट कस्टमर्स को ना देने के लिए, <clears throat> और जिसका नतीजा ये हुआ था कि कस्टमर को इसका नुकसान हो रहा था, कस्टमर को डिस्काउंट नहीं मिल पा रहे थे। सो 2017 में ये केस ओपन हुआ था। 2017 में एक अननोन मेल गया था CCI को, तो CCI ने इसके ऊपर खुद चार्ज लिया था। चार्ज लेने के बाद चार्ज लेने के बाद अभी 2021 में इसका फाइनल रिजल्ट आया है और उस मेल को बिल्कुल सही माना है CCI ने, जो गवर्नमेंट की एजेंसी है, और उन्होंने मारुति के ऊपर 200 करोड़ रुपए का जुर्माना लगाया है।
और जल्दी से जल्दी इसका भुगतान करने के लिए उनको बोला है और साथ के साथ उनको फटकार भी लगाई है कि आप आगे से ऐसे कार्यों से बचें जिससे कि किसी भी तरह से कस्टमर को नुकसान ना पहुंचे। Because dealer जो है, डीलर के अंडर में एक रहता है कि वो एक्स्ट्रा डिस्काउंट दे के कंपटीशन को बढ़ावा देते हैं कि अगर वो ज़्यादा डिस्काउंट देंगे तो कस्टमर के पास ऑप्शंस रहते हैं कि वो इस डीलर से ले या उस डीलर से ले या फिर जिसकी भी वहाँ इच्छा है जिस डीलर से लेने की उसी डीलर से ले। बट मारुति ने अपने डीलरों को बोला, उनको रोका एक्स्ट्रा डिस्काउंट देने से, जिससे कस्टमर का नुकसान हुआ। तो इस चीज़ को ध्यान में रखते हुए CCI ने 200 करोड़ रुपए का जुर्माना लगाया है मारुति को और मारुति को बोला जल्द से जल्द पे आउट करने के लिए। और हम भी बोलेंगे कि मारुति प्लीज़ ऐसा ना करिए जिससे कि कस्टमर का नुकसान हो। सो ये थी आज की न्यूज़। वीडियो पसंद आई तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you.